हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक Electronics. और दोस्तों, मेरे चैनल पे काफ़ी सारे ऐसे कमेंट आ रहे थे, जीरो बारह ट्रांसफार्मर से बारह जीरो बारह कैसे बनाएँ। तो आपको यूट्यूब पे काफ़ी सारे ऐसे वीडियोज मिल जाएंगे जिसमें जीरो बारह ट्रांसफार्मर से ही दो कैपेसिटर को सीरीज करके और वोल्ट बूस्ट करके बारह जीरो बारह दिखा दिया जाता है, लेकिन वो सिर्फ दिखाने को रहता है, उसको यूज में हम नहीं ले सकते हैं। वो रियल में सिक्स जीरो सिक्स हो जाता है, क्योंकि यहाँ से जीरो बारह अगर आ रहा है तो उसको हम कैसे बारह जीरो बारह कर सकते हैं। उसी को देखते हुए दोस्तों मैं यहाँ पे एक वीडियो बना रहा हूँ जो कि काफ़ी लंबा हो सकता है। अगर आप इस टॉपिक में रुचि रखते हैं कि जो जीरो बारह का ट्रांसफार्मर होता है उसको रियल में बारह जीरो बारह कैसे बनाएं, तो आप ये वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिए, आप अच्छे से सीख जाएंगे कि किस प्रकार से बनाते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा और आप वीडियो का टाइमिंग देख सकते हैं, काफ़ी लंबा हो चुका है क्योंकि मैं बहुत ही डिटेल्स में बताता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी सीखें। ऐसा नहीं है कि मेरा काम होते रहे और आप लोग समझ ना पाए। तो यहाँ पे देखिए कि एक मेरे पास दो एम्पियर का ट्रांसफार्मर है जो कि जीरो बारह है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ट्रांसफार्मर में जो रेड वाला वायर होता है वो प्राइमरी होता है और यहाँ पे सेकेंडरी होता है। तो प्राइमरी क्या होता है और सेकेंडरी क्या होता है दोस्तों? तो प्राइमरी जो होता है उसमें हम 220 वोल्ट एसी सप्लाई देते हैं तो वो सेकेंडरी से आउटपुट देता है। बस ये डिपेंड करता है कि आपका ट्रांसफार्मर स्टेप अप है या स्टेप अप डाउन है। जैसे स्टेबलाइजर हो गया तो वो स्टेप अप है और यहाँ पे ये स्टेप डाउन है। जैसे 220 वोल्ट को ये 12 वोल्ट एसी में बदल देता है, ये कम कर देता है, तो इसीलिए इसको स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर बोलेंगे। तो ये ट्रांसफार्मर जीरो बारह है जो कि दो एम्पियर का है और ये ख़राब है। इसका जो प्राइमरी है वो हमारा ख़राब है। मैं आपको कॉन्टिन्यूटी पे चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए ये प्राइमरी सेक्शन में मैं चेक करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे कोई रीडिंग शो नहीं कर रहा है। अगर सही रहता तो कुछ रीडिंग शो करता, इसमें बीप का साउंड नहीं आता, ठीक है। और इसका जो सेकेंडरी है वो बिल्कुल ओके है, सेकेंडरी बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि जीरो बारह ट्रांसफार्मर ये है जो कि दो एम्पियर का है, इसको हम बारह जीरो बारह में बदलेंगे। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों कि इसको खोलना पड़ेगा, कोर को निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए कि इसका जो कवर लगा होता है उसको हम निकालेंगे। यहाँ पे मल्टीमीटर को मैं साइड में कर लेता हूँ। आप ये समझ सकते हैं कि ये जो ट्रांसफार्मर है ख़राब है, इसका प्राइमरी सेक्शन जो है इसी में फॉल्ट है, तो आउटपुट ये नहीं दे पाएगा। यहाँ पे मैं इसको खोल लेता हूँ और दोस्तों यहाँ पे मैं इसका बराबर काम करते रहता हूँ, इसलिए मुझे प्रैक्टिस हो चुका है इसका खोलने का हाथ से ही। आप लोग हाथ से ना ट्राई करें, स्क्रू ड्राइवर से इसको खोलने का कोशिश करें।
और देखिए ये जितने भी इसमें से सामान निकलेंगे ये सभी आपको रखना है, इसको फेंकना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं साइड में इस प्लास्टिक वाले जाली में रख लेता हूँ। देखिए इसका कवर है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि इसमें ई और आई दो टाइप के कोर लगे होते हैं, तो इसको निकालना बहुत ही आसान होता है। मैं आपको निकाल कर यहाँ पे दिखा देता हूँ। इस प्रकार से रखेंगे और एक स्क्रू ड्राइवर लेंगे, ठीक है, इस प्रकार से। और पहले तो आई वाले कोर के निकालेंगे यहाँ पे इस प्रकार से। देखिए इस प्रकार से निकालने के बाद ये आई वाला कोर जो है इस प्रकार से निकल जाता है और इसको ऐसे करके देखिए ये आई कोर ऐसे निकल जाता है। तो जितने भी आई कोर इसमें लगे हुए हैं उसको निकालना है और आपको बहुत ही आराम से निकालना है। अगर आप इसमें जल्दीबाजी करते हैं तो हो सकता है इसके कोर से आपका हाथ भी कट सकता है। मैं बराबर इसका काम करते रहता हूँ, इसलिए मुझे इसका प्रैक्टिस हो चुका है कि इसको हमें कैसे खोलना है। लेकिन आप लोग अगर इस फील्ड में नए हैं तो बहुत ही आराम से काम करें, किसी चीज़ का इसमें जल्दीबाजी नहीं है, ये आपका काम है, बहुत ही बारीकी से इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पे जितने भी आई कोर लगे हुए हैं इसको मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ। और यहाँ पे याद रहे कि ये जो आई कोर है ये टेढ़ा मेढ़ा ना हो। अगर ये टेढ़ा हो जाएगा और उसके बाद सीधा करके आप इसमें लगाएंगे, इसी वजह से क्या होता है कि हमिंग इसमें देने लगता है। तो आप कोशिश करें कि ये जो कोर आप निकालते हैं ये बिल्कुल सीधा रहे। यहाँ पे एक साइड के जितने भी आई कोर लगे हुए हैं उसको मैंने निकाल लिया है। अब मैं यहाँ पे दूसरे वाले साइड से आई कोर को मैं निकाल लूँगा। दोस्तों यहाँ पे मैंने दूसरे साइड से भी आई कोर को मैंने निकाल लिया है। अब ई कोर को कैसे निकालना है, जैसे देखिए यहाँ पे ई कोर बीच में बहुत ही ज़्यादा यूज किया जाता है ताकि इसमें लगाने में आसानी हो। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि एक स्क्रू ड्राइवर को इस प्रकार से लेना है और यहाँ पे देखिए इसके बीच में रखना है यहाँ पे इस प्रकार से। और इस प्रकार से रखने के बाद हल्का हल्का इसको हम यहाँ पे ऐसे पीटेंगे तो ये इस साइड हमारा निकलेगा। देखिए ये निकल रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से स्क्रू ड्राइवर को अगर हम रखकर इसको पीटते हैं तो ये बहुत ही आराम से निकल जाएगा। अगर यहाँ पे ये इस प्रकार से नहीं निकलता है तो आपको ज़्यादा ज़बरदस्ती नहीं करना है, इसमें आपका हाथ भी कट सकता है। तो यहाँ पे तो बहुत ही आराम से निकल गया क्योंकि आधा यहाँ पे बॉडी से बाहर निकल गया है। तो मैं यहाँ पे ऐसे हल्का सा ऐसे करके निकाल लूँगा और जैसे ही इतना सारा कोर ई वाला निकल जाएगा तो ऐसे हम इसको निकाल लेंगे और बहुत ही आराम से जो है इसमें ई वाला कोर निकल जाएगा। अगर फिर भी नहीं निकल रहा है तो आपको थोड़ा सा इस प्रकार से पीट पीट के हटा देना होगा, क्योंकि बहुत ऐसे कोर होते हैं जिसमें बहुत सारे जंग लगे होते हैं। तो यहाँ पे इस प्रकार से करने के बाद ये बिल्कुल ढीला हो जाएगा।
ये ढीला हो गया है और उसके बाद देखिए इसमें जो है ऐसे करके हम यहाँ पे निकाल लेंगे। देखिए बहुत ही आराम से निकल जाएगा। इसमें जितने भी ई और आई कोर निकलते हैं वो सारे इसमें आपको दोबारा से लगाना होगा। अगर आपका एक भी पीस कम हो जाता है तो ट्रांसफार्मर में हमिंग आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जितने भी ई कोर थे इसमें से मैंने निकाल लिया है और इसको मैं साइड में रख लेता हूँ, ठीक है। इसको मैं साइड में कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो लेदराइज पेपर होते हैं इसको मैं यहाँ पे साइड में हटा लूँगा। और एक बार मैं आपको यहाँ पे फिर से बता दूँ कि यहाँ पे ये जो ट्रांसफार्मर है जीरो बारह दो एम्पियर का ट्रांसफार्मर है और इसको हमें बारह जीरो बारह बनाना है। जैसे बीच से लूप निकला होता है बारह जीरो बारह करके, जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये रहा बारह जीरो बारह, लेकिन अभी जो मैं ट्रांसफार्मर खोल रहा हूँ वो सिर्फ ऐसा होगा। देखिए ये जीरो और बारह इस प्रकार से होगा, ठीक। तो यहाँ पे देखिए इस वायर को मैंने हटा लिया है और यहाँ पे देखिए ये जीरो है और ये बारह है। तो हमें क्या करना है कि इसका टर्न देखना है कि इसमें कितने से टर्न लगे हुए हैं। जैसे एक टर्न किस प्रकार से तैयार होगा, जैसे यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखिए ये वाला अगर हम यहाँ से लेते हैं, यहाँ से ये मैं अंगूठा रख रहा हूँ ताकि मैं टर्न को पता कर सकूँ। देखिए जैसे यहाँ से लेंगे तो ये यहाँ निकल रहा है, तो ये हमारा देखिए एक टर्न हो जाएगा, ठीक। टर्न पे ही सारा वोल्ट डिपेंड होता है। एक दो टर्न वो आगे पीछे चलता है, लेकिन पाँच टर्न अगर गैप कर देते हो तो दो तीन वोल्ट का गैप हो जाएगा। इसीलिए हमें टर्न को याद रखना है। तो यहाँ पे एक टर्न हो गया। तो फटाफट से हम ये देख लेते हैं कि इसमें टोटल कितने टर्न लगे हुए हैं, जो कि सेकेंडरी में ये बीस नंबर वायर लगा हुआ है। तो एक टर्न मैंने यहाँ पे खोल लिया है, इस प्रकार से ये दूसरा टर्न हो जाता है यहाँ पे, और इस प्रकार से लेते हैं तो ये तीसरा हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे टोटल जो टर्न इसमें लगे हुए हैं वो पचासी टर्न लगे हुए हैं, जो कि बीस नंबर वायर है। तो पचासी टर्न लगे हुए हैं, तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि इस पे दोबारा पचासी टर्न अगर हम लगाएंगे तब बारह जीरो बारह होगा। तो आप सोचोगे कि इसमें जगह तो रहेगा नहीं, तो किस प्रकार से हम लगाएंगे, तो वीडियो में बने रहिए, मैं आगे आपको बताऊंगा। और यहाँ पे मैंने आपको बताया कि पचासी टर्न इसमें लगे हुए हैं, और मैंने शुरू में दिखाया था कि इसका जो प्राइमरी है यहाँ से कोई कंटिन्यूटी नहीं बना रहा है, तो मैं पहले इसको यहाँ पे चेक कर लेता हूँ कि क्या दिक्कत है। तो यहाँ पे हम इसको खोल लेते हैं। यहाँ पे जो लेदराइज पेपर लगे हुए हैं इसको हमें बहुत ही बारीकी से हटाना होगा, क्योंकि इसके अंदर जो प्राइमरी का वायर होता है बहुत ही पतला होता है। तो बहुत ही आराम से हम इसको निकालेंगे।
यहाँ पे पहले हम कंटिन्यूटी को चेक कर लेते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि इस वायर के पास में ही फॉल्ट होता है, तो हमें ज़्यादा खोलने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे जो वायर आ रहा है यहाँ से ये टूटा हुआ है, हो सकता है इसीलिए कंटिन्यूटी नहीं बना रहा हो। देखिए ये वायर टूटा हुआ है और यहाँ पे भी ये लगभग टूटा हुआ है, तो हम इसको भी हटा लेते हैं यहाँ से। इसमें वायर जो यूज किया गया दोस्तों एल्यूमिनियम का यूज किया गया है, तो आप इसको ज़्यादा ना खींचें, नहीं तो ये बहुत ही ये कमज़ोर होता है, टूट जाएगा जल्दी से। यहाँ पे देखिए ये दोनों वायर आ रहा है, तो पहले मैं यहाँ पे इसको ये चेक करने वाला हूँ कि यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो मैं यहाँ पे इसको पहले इंसुलेशन को यहाँ से हटाऊँगा, इस पे जो इंसुलेशन लगे होते हैं उसको मैं हटाऊँगा इस दोनों पे, और फिर कंटिन्यूटी चेक करूँगा। इंसुलेशन जो है आप इस प्रकार से भी हटा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इसका इंसुलेशन जो है देखिए ये हट चुका है। अब मैं यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कि इसमें एक रीडिंग आ रहा है, तो यहाँ पे वायर के पास में ही फॉल्ट था। तो इसको हम क्या करेंगे कि ये जो मैंने इंसुलेशन को हटाया है तो इसको थोड़ा अच्छे तरीक़े से हटा के और इस वायर के साथ हम इसको कनेक्ट कर देंगे। तो इसको हम यहाँ से हटा लेते हैं पहले और आपको अच्छे तरीक़ा से जोड़ कर इसको दिखाते हैं। यहाँ पे आराम से निकाल लेना है। यहाँ पे मैं वायर को कनेक्ट कर लेता हूँ इंसुलेशन हटा के। यहाँ पे मैंने दूसरे वाले वायर को लगा दिया है और यहाँ पे एल्यूमिनियम का वायर यूज किया गया है प्राइमरी में, तो यहाँ पे मैं एल्यूमिनियम का ही वायर यूज कर लूँगा।
यहाँ पे इस प्रकार से लगा देने के बाद एक बार हम फिर से कंटिन्यूटी यहाँ पे चेक कर लेंगे कि यहाँ पे जो मैंने वायर को लगाया है वो बिल्कुल अच्छे तरीक़ा से ये लगा हुआ है कि नहीं। उसको चेक करने के लिए यहाँ पे हम एक बार कंटिन्यूटी को चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे कंटिन्यूटी बना रहा है। यहाँ पे बीप का साउंड नहीं देगा क्योंकि पतला वायर है, काफ़ी सारा रेजिस्टेंस है, इसके वजह से कुछ रीडिंग ही शो करेगा, बीप का साउंड नहीं देगा। तो यहाँ पे ये हो चुका है। उसके बाद इस पर हम टेप लगा देंगे, इस प्रकार से कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे मैंने इसको इसलिए बनाया है क्योंकि यहाँ पे ये बिल्कुल ख़राब था और आपके पास जो ट्रांसफार्मर होगा जीरो बारह का, चाहे वो एक एम्पियर का हो या दो एम्पियर का हो, उसमें ये प्राइमरी अगर सही है तो आपको इतना करने की ज़रूरत नहीं है। समझ लीजिए कि आपका प्राइमरी ठीक है, अब आपका ट्रांसफार्मर यहाँ से बनना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो मेरा प्राइमरी ख़राब था इसलिए मैंने इसको भी रिपेयर किया है, तभी ये आगे प्रोसेस होगा। आगे अब आते हैं मेन टॉपिक पे। तो समझ लीजिए आपके पास जो ट्रांसफार्मर है उसका सेकेंडरी वायर हटा दिया है, जैसे मैंने यहाँ पे हटा दिया है, जैसे मैंने यहाँ पे पहले हटाया हुआ था। तो ये पचासी टर्न के करीब में था और ये जो भी वायर है बीस नंबर वायर है और ये पचासी टर्न जो है बारह वोल्ट को कंप्लीट करता है दो एम्पियर में। और इस पे जो वायर लगा हुआ था उन्नीस नंबर, इस पे जो वायर लगा था बीस नंबर का लगा था। अब हमें क्या करना है कि इस पे टर्न किस प्रकार से देना है, मैं आपको थोड़ा ड्रॉ करके बता देता हूं ताकि आप लोग अच्छा से समझ सकें। देखिए पहले जो ये प्राइमरी मान लेते हैं ये वाला जो भी है, और पहले जो जीरो बारह का जो कॉयल था इस प्रकार से लगा था और इस पे पचासी टर्न टोटल लगे हुए थे और बीस नंबर जो है S W G standard wire gauge use किया गया था, जो कि जीरो और बारह को दो एम्पियर में कंप्लीट करता है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है कि इसको बारह जीरो बारह बनाना है। तो देखिए बारह जीरो बारह का किस प्रकार से ड्राइंग होगा। ये हमारा हो गया प्राइमरी, ये ये हो गया इसका कोर, ठीक है। जैसे यहाँ पे पचासी टर्न कंप्लीट करता है बारह वोल्ट के लिए, तो हमें क्या करना है, डुअल सप्लाई वाले बनाना है इस प्रकार से, जीरो बारह और बारह, चाहे इस प्रकार से भी अब इसको नोट कर सकते हैं, बारह जीरो बारह इस प्रकार से।
तो यहाँ पे देखिए कि जीरो और बारह को कंप्लीट करने के लिए हमें पचासी टर्न चाहिए बीस नंबर में। ये था दो एम्पियर का, जो कि जीरो बारह का था। अब हमें क्या करना है कि जीरो बारह ऐसा जो है टर्न, यहाँ पे जैसे पचासी टर्न है तो पचासी के अगर हम दो गुना करेंगे तो हो जाता है 170 टर्न हमें लगाना है जहाँ पे पचासी टर्न लगा हुआ था। यहाँ पे पचासी टर्न लगा हुआ था और अब हमें क्या करना है कि 170 टर्न देना है और यहाँ पे बारह जीरो बारह बनाना है। तो यहाँ पे क्या है कि अब मैं यहाँ पे वायर जो है इसको मैं चेंज करूँगा। जैसे यहाँ पे 20 नंबर का वायर लगा हुआ था तो इस पे हम लगभग 19 नंबर 19 एस डब्ल्यू जी का यूज करेंगे। ये इससे होगा क्या कि जो पहले वाले वायर था उससे हल्का सा ये पतला होता है और टर्न आपको पचासी टर्न ही देना है, ठीक है। अगर पचासी नहीं होता है, ये लगभग बिरासी तिरासी के आसपास में होता है तो भी चल जाएगा। ये एक दो टर्न को ये अपना ये कवर कर लेता है। तो इस प्रकार से इसका प्रोसेस होता है। तो आइए हम यहाँ पे इसको बाइंडिंग करते हैं। ये प्राइमरी तो इस साइड है और दूसरे साइड हम आते हैं। यहाँ पे इतना सा हम बाहर निकाल लेंगे ताकि हम यहाँ पे लूप निकाल सके, ठीक है। तो इस प्रकार से लेके इस प्रकार से, जैसे घड़ी का जो दिशा होता है चलने का, इस प्रकार से हम इसको ऐसे करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे ये मिल जाता है इसके साथ तो ये हमारा एक टर्न कंप्लीट हो जाता है। उसी प्रकार से हम इसका टोटल टर्न जो पचासी होता है यहाँ पे इसको हम कंप्लीट कर देंगे और दो टर्न जो है आपको फिर से यहीं पे आएगा तो वो कंप्लीट करेगा जहाँ से ये स्टार्ट किया था। जैसे देखिए यहाँ पे ये आ गया तो ये दो टर्न हो गया। इस प्रकार से इसका टर्न का हम कैलकुलेशन करते हैं। तो हमें क्या करना है कि इसको बहुत ही बारीकी से बैठाना है और गैप नहीं रखना है, क्योंकि आपको मैंने शुरू में बताया था कि पचासी टर्न जब जीरो बारह को इसी बॉबिन पे लगाया गया है तो दोबारा हमें पचासी टर्न इस पे लगाना है तो बहुत ही लगाना मुश्किल हो जाता है। इसीलिए हमें शुरू से ही ध्यान रखना होगा कि यहाँ पे जो हमारा वायर लपेटते हैं इसमें गैप ना हो। जैसे मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ, देखिए ये जो हम वायर को लपेटते हैं तो यहाँ पे गैप ना हो, जैसे इससे गैप होता रहेगा तो इसमें क्या होता है कि आपका वायर भी जो है काफ़ी बाहर निकल जाएगा बॉबिन से। हमें ऐसे इसमें टर्न को लेना है जो ये बॉबिन है इसके अंदर ही रहे, ये जो जितना देख रहे हैं इसका कोर इसके अंदर ही रहे, ठीक है। आइए हम यहाँ पे फटाफट से हम पहले एक पचासी टर्न को कंप्लीट कर लेते हैं।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है लगभग लास्ट में यहाँ पे ये बाइंडिंग होते हुए इस पर आ चुका है और नीचे जब ये भर जाएगा तो फिर से हम स्टार्ट करते हुए नीचे से ऊपर की ओर ले चलेंगे बिना किसी लेदराइज पेपर को रखते हुए, क्योंकि छोटा ट्रांसफार्मर ही ये चल जाएगा, ठीक है। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए ये जो ऊपर से नीचे आ रहा था तो अब नीचे से मैं ऊपर ले जा रहा हूँ। तो ऐसे करके मैं बाइंडिंग करूँगा। तो आइए हम यहाँ पे इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पे एक से लेके पचासी तक जो है यहाँ पे मैंने टर्न लगा दिया है और ज़ीरो को लूप निकालने के लिए छोटा पड़ रहा है। तो इसको मैं ऐसे टर्न को एक टर्न कम कर लूँगा, जैसे चौरासी टर्न हो जाएगा और बीच से मैं इसको इस प्रकार से निकाल लूँगा। तो ये हमारा ज़ीरो बारह एक तैयार हो गया है और अभी भी थोड़ा सा जगह इसमें बचा हुआ है और इसको इस प्रकार से हम दबा देंगे हल्का हल्का करके। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि जो पहला वाला लेयर था उस पर मैं एक टेप इस प्रकार से थोड़ा सा लगा दूँगा। इस प्रकार से ये एक हमारा तैयार हो जाता है, ठीक। ये ज़ीरो बारह। और दूसरा वाला जो वायर हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे वो किस प्रकार से स्टार्ट करेंगे वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये जो वायर है फिर से मैं स्टार्ट करूँगा इसमें वाइंडिंग करने का। तो इस वायर को हमें कहाँ से रखना है, इसको फिर से हमें यहीं पे रखना है जहाँ पे ज़ीरो निकला था, इसको फिर हमें यहीं पे रखना है। देखिए यहाँ पे ज़ीरो निकला था, उसके बाद ये बीच वाले से ही लेके हमें उसी साइड पे इसको घुमाते बाइंडिंग करना है, जिस प्रकार से मैंने शुरू में किया था। अगर शुरू में हमें इस साइड से करते बाएं से दाएं, तो बाएं से दाएं अभी करते, लेकिन मैंने दाहिना से बायां किया है, जैसे घड़ी का दिशा होता है उस प्रकार से। तो इसको भी मैं उसी प्रकार से यहाँ पे बाइंडिंग कर दूंगा। तो आइए हम इसको भी पचासी टर्न लगभग दे देते हैं, क्योंकि एक टर्न यहाँ पे कम हो गया था। ये लगभग चौरासी के आसपास में हो चुका था, क्योंकि जब मैंने पचासी यहाँ पे ला रहा था तो वायर छोटा पड़ जा रहा था, इसलिए मैंने एक टर्न को कम कर दिया है। अब मैं फिर से इस पे जो है इसको बाइंडिंग कर दे रहा हूँ। तो आइए फटाफट से हम इसका बाइंडिंग कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे बाइंडिंग करते करते मैं नीचे की तरफ आ चुका हूँ। अब मैं यहाँ पे नीचे से ऊपर की ओर जाऊँगा, क्योंकि अभी भी मेरा जो है पचासी टर्न कंप्लीट नहीं हुआ है। और अब मैं नीचे से ऊपर की ओर टर्न ले रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये जो हमारा लगभग पचासी टर्न यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है, जहाँ हमें यहाँ पे लूप निकालना है। तो ये छोटा पड़ रहा है, तो मैं यहाँ पे इसको एक टर्न और कम करके यहीं से निकाल देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लगभग ये सभी बाइंडिंग हो चुका है। देखिए बारह ज़ीरो बारह, ठीक है। इस प्रकार से करने के बाद हमें ये देखना है कि यहाँ पे जो ये प्लास्टिक का कोर होता है इसमें बाहर तो नहीं आ रहा है। देखिए इस प्रकार से देखना है। तो यहाँ पे कुछ आ रहा है तो मैं इस अगर मैं अगर इसको इस प्रकार से दबा दूंगा तो ये अंदर की ओर चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसको भी मैं देख लेता हूँ, हल्का सा आ रहा है इस प्रकार से। इस प्रकार से कर देंगे तो ये अंदर की ओर भाग जाएगा हल्का हल्का। ज़्यादा प्रेस नहीं करना, इससे क्या होगा कि आपका बॉबिन प्लास्टिक का है तो वो टूट भी सकता है, ठीक है। पहले मैं यहाँ पे टेप लगा देता हूँ सभी पे, उसके बाद मैं लेदराइज पेपर यूज करूँगा। मैं अच्छे तरीक़ा से इस पर टेप को लगा देता हूँ। इस प्रकार से टेप लगा देना है। उसके बाद लेदराइज पेपर है उसको पहले मैं यहाँ पे लगा लूँगा। यहाँ हल्का सा लगा लूँगा ताकि मैं यहाँ पे कनेक्शन कर सकूँ। इस प्रकार से मैंने यहाँ पे लगा दिया है क्योंकि यहाँ पे मुझे कनेक्शन करना है वायर का। तो देखिए शुरू पे मैंने यहाँ पे एक वायर स्टार्टिंग यहाँ से किया था और एक लास्ट मैंने ख़त्म यहाँ से किया था। देखिए ये वाला, ये इसका लूप इसके साथ है और ये वाला स्टार्ट मैंने यहाँ किया था तो ये निकला हुआ है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो फालतू का वायर है इसको मैं यहाँ पे कट कर दूँगा। इस प्रकार से मैंने कट कर दिया है। उसके बाद क्या करना है कि इसको अलग कर देना है और इसको अलग कर देना है और बीच में जो ये दोनों वायर आ रहा है उसको एक साथ हमें जोड़ देना है। तो जोड़ने से पहले हमें इंसुलेशन यहाँ से हटाना होगा, ठीक है। इस प्रकार से कर लेना है और इंसुलेशन को मैं यहाँ पे सभी पर से हटा लेता हूँ। देखिए बहुत ही आराम से ये हट जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इंसुलेशन यहाँ से हट जाता है। दोस्तों मैंने यहाँ पे इंसुलेशन को हटा दिया है, ये जीरो वाला जो दो वायर आ रहा था, और इसको एक साथ हमें जोड़ देना है। इसको इस प्रकार से, इस प्रकार से जोड़ देना है। इसके बाद हम यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक करेंगे। और यहाँ पे देखिए पहले बीच वाले में आपको लगाना है और उसके बाद दोनों साइड में करना है।
अगर ऐसे में बीप आ रहा है तो ये हमारा कनेक्शन बिल्कुल सही है। और देखिए 12 और 12 में अगर हम इसको टेस्ट करते हैं, अगर ये बीप का साउंड नहीं करता तो यहाँ से अच्छा से जुड़ा हुआ नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पे अच्छा से जुड़ा रहता है तो यहाँ पे देखिए कंटिन्यूटी आ रहा है, देखिए यहाँ पे भी आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है, तो ये बिल्कुल हमारा ओके है। इसके बाद यहाँ पे मैं तीन वायर लूँगा लूप निकालने के लिए। यहाँ पर मैंने तीन वायर ले लिया है, जो कि दो ग्रीन कलर का है और एक ब्लैक कलर का है। जो दो ग्रीन कलर का है ये 12 और 12 में मैं यूज करने वाला हूँ। और ये भी वायर जो है एल्युमिनियम का ही है, देखिए इस प्रकार से। और इसको मैं यहाँ पे देखिए किस प्रकार से मैं यहाँ पे इसका कनेक्शन कर रहा हूँ। एक हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है और इस पर थोड़ा सा टेप लगा देंगे, ऐसे हल्का सा मोड़ देंगे यहाँ पे। यहाँ पे इस प्रकार से टेप लगा देंगे। उसके बाद हमें क्या करना है कि जीरो के लिए हम ये ब्लैक वाला वायर को यूज करेंगे। ये हो चुका है। उसके बाद इसको भी हम यहाँ पे बीच में सेंटर में रख के और हल्का सा इसको मोड़ देंगे, हल्का सा ऐसे, देखिए। उसके बाद इस पर भी हम टेप लगा देंगे। उसके बाद बचा एक और यहाँ पे लूप निकला हुआ जो कि बारह है, उसको हम इस वायर में कनेक्शन कर देते हैं। ये हो जाने के बाद इसको भी हल्का मोड़ देंगे और इस पर टेप लगा देंगे। ये हो गया है। इसके बाद हम एक बार कॉन्टिन्यूटी को चेक कर लेंगे इस वायर में। अगर ये कॉन्टिन्यूटी अच्छा से बता रहा है तो वायर हमारा जो है अच्छे से ये कनेक्ट हो चुका है यहाँ पे। अगर कॉन्टिन्यूटी नहीं बताएगा तो यहाँ पे कहीं ना कहीं फॉल्ट हमारा है, मतलब यहाँ से अच्छा से वायर कनेक्ट नहीं हुआ है। तो मल्टीमीटर को फिर से हम कॉन्टिन्यूटी पे रखेंगे और जीरो वाले वायर को लेंगे जो ब्लैक कलर का है और ये दोनों साइड वाले में चेक करेंगे, बिल्कुल ओके है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे एक बार और जो मैं टेप से अच्छे से कवर कर दूंगा यहाँ पे, ये हो गया है। उसके बाद जो लेदराइज पेपर बचा हुआ था यहाँ पे, जो हार्ड वाला था, उसको मैं यहाँ पे इसके ऊपर कवर चढ़ा दूंगा यहाँ पे इस प्रकार से। आपके पास अगर लेदराइज पेपर नहीं है तो आप कोई कॉपी का भी पन्ना यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे जितना काम था बाइंडिंग का वो हो गया है। और यहाँ पे देखिए बारह जीरो बारह का ये लूप निकल गया है। जैसे कि मैंने आपको शुरू में दिखाया था कि इसमें जो लूप था सिर्फ जीरो बारह का था। समझिए कि ये ब्लैक वाला वायर नहीं था, ये सिर्फ ये दो वायर था। अब यहाँ पे तीन वायर निकल रहा है। अब यहाँ पे हम कोर लगा लेंगे। तो कोर को किस प्रकार से लगाना है, जिस प्रकार से आपने यहाँ पे निकाला था, फिर भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। पहले यहाँ पे मैं एक कोर को यूज में लूँगा, ठीक है। देखिए ये एक कोर मैंने ले लिया जो कि ई है। इस प्रकार से इसको यहाँ पे लगा देना है, यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद दूसरे वाले कोर को लेंगे और यहाँ पे लगा देंगे इस प्रकार से। पहले मैं एक कोर को स्टार्ट करूँगा एक दूसरे के ऊपर रखते हुए। देखिए दो पीस लेंगे, मैंने इधर से रखा, अब मैं इधर से रखूँगा, उसके बाद जो दूसरा है इधर से रखूँगा। एक एक पीस करके जो है रखते चला जाऊँगा, एक साइड इधर से, एक साइड इधर से। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कि इतना कोर लगाने के बाद ये हल्का सा टाइट हो रहा है और कुछ ई कोर हमारे यहाँ पे बच रहा है, लेकिन इसको हमें इसी में लगाना है। तो देखिए किस प्रकार से लगाते हैं। इसमें हम स्क्रू ड्राइवर को अगर इस प्रकार से लगाएंगे, देखिए इसमें जो है ये जगह बन जाएगा और इसी बीच में हम इसको डालना स्टार्ट कर देंगे। ऐसे ही करके डालेंगे और देखिए दोस्तों अभी इतना गैप इसमें बचा हुआ है जो कि ई कोर इसमें लगेगा। तो इसमें हम इसी प्रकार से स्पेस को बनाते हुए स्क्रू ड्राइवर से इसको हम लगाते रहेंगे। ऐसा नहीं है कि ये नहीं लगेगा, ये इसी में से निकला है तो लगेगा क्यों नहीं। बहुत ही आराम से आपको लगाना है। अगर ये टेढ़ा हो जाएगा तो इसमें भी दिक्कत हो जाएगा। देखिए जितने भी ई कोर थे इसमें सभी लग गया है। अब यहाँ पे देखिए सब आई कोर बचा हुआ है। यहाँ पे जितने भी आई कोर बचे हुए हैं सभी को मैं एक एक के बीच में लगा दूंगा जहाँ पे ये इसका जगह है। तो आइए फटाफट से हम इसको लगा लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक साइड से जितने भी आई कोर लगाने थे मैंने लगा दिया है। अब दूसरे साइड में आई कोर को लगा लेता हूँ।
दोस्तों, दूसरे साइड भी मैंने जितने भी आई कोर थे सभी को मैंने लगा दिया है और सभी को एक बार अच्छे तरीक़ा से रख के चारों साइड से पीट कर इसको बिल्कुल सीधा कर लेंगे। देखिए, ये इस प्रकार से बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। ये ट्रांसफार्मर जो है अब मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब इसका हम बॉडी को लगा देंगे। तो देखिए, ये रहा बॉडी। इसमें कागज़ का टुकड़ा रख देंगे ताकि हमिंग ना हो। अगर इसमें जो बार्निश होता है उसको अगर हम हल्का हल्का डाल देंगे तो और अच्छा होगा। इससे क्या होगा कि जितने भी छोटा छोटा गैप अगर बच भी जाता है वो हमारा भर जाएगा, इससे हमिंग बिल्कुल नहीं होगा। खैर, इतना भी, भी नहीं आना चाहिए क्योंकि ये छोटा मोटा ट्रांसफार्मर है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो ये ट्रांसफार्मर है मेरा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हम इसको टेस्ट करेंगे कि क्या ये हमारा ट्रांसफार्मर जो है बिल्कुल सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ है। तो एक बार लास्ट में मैं कंटिन्यूटी से चेक कर लेता हूँ कि जो मैंने यहाँ से लूप निकाला है वो हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये रहा मेरा प्राइमरी का जो कि रेड कलर का है और ये रहा सेकेंडरी का। यहाँ पे प्राइमरी को चेक करेंगे तो देखिए प्राइमरी में हमारा बीप नहीं आएगा, लेकिन कुछ रीडिंग बताएगा। ये मेरा बिल्कुल ओके है। और एक बार मैं आपको बॉडी करंट भी चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए दोनों को आपको यहाँ पे रखना है और बॉडी पे लगा के देखना है कि कहीं से बॉडी करंट तो नहीं आ रहा है। तो ये बिल्कुल बॉडी से कहीं कोई कनेक्शन नहीं है। अगर ये बॉडी से इसका कनेक्शन रहता तो ये बीप का साउंड देता। ऐसे में ये ट्रांसफार्मर को आप बिल्कुल यूज ना करें। ऐसे में बॉडी करंट आने से ये होगा कि आपको करंट भी लग सकता है। तो यहाँ पे कंटिन्यूटी बॉडी के साथ नहीं बना रहा है, बिल्कुल मेरा प्राइमरी ओके है। उसके बाद मैं सेकेंडरी वायर को चेक करूँगा तो मैं बीच वाले को ले लूँगा और यहाँ पे प्रॉप से रख लूँगा। उसके बाद ये दोनों साइड वाला जो वायर हमारा आ जाता है उसको हम एक एक करके चेक कर लेंगे। यहाँ पे बिल्कुल ओके है, इस पर बीप आएगा ही आएगा। और ये देखिए यहाँ पे भी ओके है, ये हो गया। उसके बाद हम 12 और 12 को भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो दो चार ये बिल्कुल ओके है। उसके बाद हम बॉडी करंट इसके साथ भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे जीरो वाले को लेंगे और बॉडी के साथ यहाँ पे टच करके देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे किसी भी प्रकार का इसमें बॉडी करंट नहीं है, मतलब ये हमारा ट्रांसफार्मर जो है बिल्कुल ओके है।
अब लास्ट में हम इसको चेक करेंगे कि यहाँ पे हम 220 वोल्ट एसी सप्लाई देंगे तो ये हमारा आउटपुट में कितना दे रहा है। अब यहाँ पे चेक हम इसको करेंगे, तो आइए हम इसको चेक करते हैं। और इसमें मैं पावर सप्लाई दूंगा, तो इसमें मैंने पावर सप्लाई दे दिया है। और एक बार मैं टेस्ट करने से पहले इसमें स्पार्क करके देखता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये बिल्कुल ओके है। एक बार मैं आपको वोल्ट को चेक करके दिखा देता हूँ कि वोल्ट हमारा कितना बना रहा है। जो बारह जीरो बारह का ट्रांसफार्मर मैंने बाइंडिंग किया है, तो एसी वाले पे मैं पॉइंट कर लूँगा जो कि 200 वोल्ट पे है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जीरो वाले को हम ले लेंगे, उसके बाद ये जीरो वाले को ब्लैक वाले प्रॉप्स पे रखेंगे और पहले जीरो बारह को चेक करेंगे। तो देखिए दोस्तों हमारा लगभग यहाँ पे तेरह वोल्ट बना रहा है, मतलब ये बिल्कुल ओके है। उसके बाद इसको हटा लेंगे और दूसरे वाले को चेक कर लेंगे। यहाँ पे देखिए तो ये बिल्कुल ये भी ओके है। तो इसमें बारह पॉइंट सात और इसमें बता रहा है कितना, तेरह। एक दो टर्न का हेर फेर हो सकता है दोनों में, इससे कोई बड़ा फर्क नहीं है। ये दोनों आप इसको बारह जीरो बारह बोल सकते हो, ये बिल्कुल हमारा ओके है। एक बार देखिए बारह और बारह को मैं चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे वोल्ट कितना बना रहा है, लगभग छब्बीस वोल्ट बना रहा है। ठीक है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है कि इसमें एक वोल्ट कम आ रहा है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ये हमारा बिल्कुल ओके है। देखिए बिल्कुल ओके है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि मैंने किस प्रकार से जीरो बारह ट्रांसफार्मर को बारह जीरो बारह में कन्वर्ट करके मैंने आपको दिखाया है। अगर आप भी जीरो बारह ट्रांसफार्मर को रियल बारह जीरो बारह बनाना चाहते हैं तो ये प्रोसेस होता है जीरो बारह से बारह जीरो बारह का ट्रांसफार्मर बनाना। जबकि शुरू में आपको मैंने बताया था कि यूट्यूब पे काफ़ी सारे ऐसे वीडियो आपको मिल जाएंगे जिसमें ये बताया जाता है कि जीरो बारह जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें दो कैपेसिटर लगा के बारह जीरो बारह बूस्ट करके दिखा दिया जाता है, जो कि काम का नहीं होता, सिर्फ नाम का होता है। और असली जो बारह जीरो बारह होता है जो कि जीरो बारह से तैयार होता है, ये इस प्रकार से प्रोसेस इसका होता है। तो ये दो एम्पियर में मैंने आपको बनाकर दिखाया है। अगर तीन एम्पियर रहता तो प्रोसेस यही रहता। ठीक है, तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।